નમસ્કાર મારા વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે વાત કરીશું ધોરણ 10 વિષય હિન્દીના ચેપ્ટર નંબર 3 સવૈયેના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ વિદ્યાર્થી મિત્રો સોલ્યુશન મેળવીશું. એ પહેલા ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઇબ કરી દેવી. swadhyay પ્રશ્ન નંબર 1, निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्प में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। किनारे कदम की डाल पर रसखान किस रूप में बसना चाहते हैं? तो जवाब आएगा क, पक्षी। प्रश्न नंबर 2, 8 सिद्धि और नव निधि का सुख प्राप्त होता है? जवाब आएगा अ, नंद की धेनु चराने में। प्रश्न नंबर 3, कलधोत के धाम का अर्थ क्या होता है? तो जवाब आएगा ब, सोने का राजमहल। प्रश्न नंबर 4, गोपी गले में खाली जगह माला पहनना चाहती है? तो जवाब आएगा ड, गूंजे की। प्रश्न नंबर 2, निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर 1, मनुष्य के रूप में रसखान कहाँ बसना चाहते हैं? तो मनुष्य के रूप में जन्म मिलने पर रसखान गोकुल गांव में ग्वालों के साथ बसना चाहते हैं। प्रश्न नंबर 2, पशु के रूप में कवि कहाँ निवास करना चाहते हैं? तो पशु के रूप में कवि नंद की गायों के बीच निवास करना चाहते हैं। प्रश्न नंबर 3, रसखान किस पर्वत का पत्थर बनना चाहते हैं? तो रसखान गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनना चाहते हैं। प्रश्न नंबर 4, पशु योनि में जन्म मिलने पर कवि क्या करना चाहते हैं? तो पशु योनि में जन्म लेना कवि के वश में नहीं है, परंतु कवि इतना ही चाहते हैं कि प्रतिदिन उन्हें नंद की गायों के बीच चरने का मौका मिले। प्रश्न नंबर 3, निम्नलिखित प्रश्नों के 2-3 वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर 1, लकुटी लेकर रसखान क्या करना चाहते हैं, क्यों? तो लकुटी लेकर रसखान श्री कृष्ण की जन्मभूमि में कृष्ण की भांति वन में भटकते हुए गाय चराना चाहते हैं। इससे वे अपने आप को श्री कृष्ण के समीप होने का एहसास करना चाहते हैं। प्रश्न नंबर 2, श्री कृष्ण को रिझाने के लिए गोपी क्या-क्या करना चाहती है? श्री कृष्ण को रिझाने के लिए गोपियां श्री कृष्ण की तरह-तरह के स्वांग करना चाहती है। वे श्री कृष्ण की तरह अपने सिर पर मोर पंख धारण करना चाहती हैं, गुंजों की माला गले में पहनना चाहती है तथा पीताम्बर ओढ़कर और हाथ में लाठी लेकर गायों के पीछे ग्वालों के साथ-साथ वन में भटकना चाहती है।
प्रश्न नंबर तीन, गोपी कृष्ण की मुरली को अपने अधरों पर क्यों नहीं रखना चाहती? तो गोपियों का श्री कृष्ण से निश्चल प्रेम है। वे नहीं चाहती कि श्री कृष्ण की मुरली को वे अपने अधरों पर रखकर झूठी करे। वे इस चेष्टा को अपने प्रिय के साथ विश्वासघात मानती है। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, रसखान श्री कृष्ण का सामीप्य किन रूपों में किस प्रकार चाहते हैं? तो कवि रसखान श्री कृष्ण और उनकी लीला स्थली से अभिभूत है। वे हर इस चीज से सामीप्य चाहते हैं जिनका संबंध श्री कृष्ण से रहा है। वे अगले जन्म में गोकुल गांव में जन्म लेकर वहां के ग्वालों के बीच उसी तरह रहना चाहते हैं जैसे श्री कृष्ण रहते थे। श्री कृष्ण बचपन में नंद की गाय चराने जाया करते थे। वे पशु के रूप में जन्म लेकर नंद की गायों के बीच चरना चाहते हैं। यमुना के किनारे कदम के पेड़ों पर चढ़कर बचपन में श्री कृष्ण ग्वाल बालों के साथ खेला करते थे। पक्षी के रूप में जन्म लेकर रसखान उन्हीं कदम के वृक्षों पर रेन बसेरा करना चाहते हैं। इतना ही नहीं, यदि अगले जन्म में वे पत्थर बने तो उसी पहाड़ का पत्थर बनने की कामना करते हैं जिसे श्री कृष्ण ने अपने हाथों से उठा लिया था, यानी जिसका उन्होंने स्पर्श किया था। प्रश्न नंबर दो, कवि श्री कृष्ण से संबंधित किन वस्तुओं की अभिलाषा करता है? इनके लिए वह किन वस्तुओं को छोड़ने के लिए तैयार है? उत्तर आएगा, कवि रसखान की श्री कृष्ण के प्रति अनन्य श्रद्धा है। वे हर हालत में श्री कृष्ण के समीप रहना चाहते हैं। इसके लिए वे इन वस्तुओं की अभिलाषा करते हैं जिनका संबंध श्री कृष्ण से रहा है। श्री कृष्ण लाठी और कमले लेकर वन में गाय चराने जाया करते थे। इसी लाठी और कमले पर वे आकाश, पाताल और मृत्यु लोक तीनों लोक के राज्यों को भी तुच्छ मानते हैं और उसे खुशी खुशी छोड़ने को तैयार हैं। नंद की गायों का चराने के सुख को वे आठों सिद्धियां और नौ निधियों से भी बढ़कर मानते हैं। इसे पाने के लिए वे उन्हें संघर्ष छोड़ने को तैयार है। व्रज के जिन वनों, बगीचों और सरोवरों का संबंध श्री कृष्ण से रहा है, उन्हें देखने के कि उनके मन में बड़ी अभिलाषा है। इतना ही नहीं, वे व्रज की कांटेदार झाड़ियों के लिए सोने से बने करोड़ों महलों को भी न्यूछावर करने के लिए तैयार हैं। प्रश्न नंबर तीन, कृष्ण की मुरली का व्रज की स्त्रियों पर क्या प्रभाव पड़ा? तो व्रज की स्त्रियों कृष्ण की मुरली की धुन की दीवानी थी। श्री कृष्ण ने अपने मुरली की मनमोहक तान से ब्रज की समस्त स्त्रियों को रिझा लिया था। अपनी मुरली की धुन से जैसे उन्होंने व्रज की स्त्रियों पर कुछ ऐसा जादू टोना सा कर दिया था कि वे उनके हृदय में घर कर गए थे। हालात ऐसी हो गई थी कि किसी को किसी की परवाह नहीं थी। ब्रज के सारे स्त्री पुरुष कृष्ण की मुरली की धुन पर मुग्ध हो गए थे। प्रश्न नंबर चार, कृष्ण के प्रति अपनी भक्ति प्रदर्शित करने के लिए रसखान क्या क्या न्यूछावर करना चाहते हैं? तो कवि रसखान के मन में श्री कृष्ण के प्रति अपार श्रद्धा है। वे अपने आराध्य देव के प्रति समर्पित है। श्री कृष्ण का लकुटी और कमले लेकर गायों को चराने के लिए वन में जाने वाला रूप उनके मन में समाया हुआ है। इस रूप का दर्शन करने के लिए वे तीनों लोकों के राज्य को न्यूछावर करने को भी तत्पर हो गए हैं। नंद की जिन गायों का उनके आराध्य देव श्री कृष्ण ने चराया था, वे इन गायों को चराकर अद्भुत सुख प्राप्त करना चाहते हैं। इस सुख के सामने वे आठों सिद्धियां और नौ निधियों को भी तुच्छ मानते हैं। नंद की गायों को चराने का सुख के सामने वे इन सिद्धियों और निधियों को न्यूछावर करना को करने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। वे ब्रज के लता, कुंज एवं पेड़ पौधों का दर्शन करने के लिए बेचैन हैं। इतना ही नहीं, वे ब्रज की कंटीली झाड़ियों को भी सोने से बने महलों से मूल्यवान मानते हैं और उनका सामने वे सोने के करोड़ों महलों को न्यूछावर करते हैं। ऊंची जोड़ बनाइए। मनुष्य तो गोकुल गांव, पशु नंद की गाय, पक्षी यमुना के किनारे कदम की डाल और पत्थर तो गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनना कवि रसखान चाहते थे। વિદ્યાર્થી મિત્રો, સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂર્ણ થાય છે. આ પ્રકારના સોલ્યુશન મેળવવા માટે ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઇબ કરી દેવી.